तो फ्रेंड, आज आप सभी के लिए कुछ ऐसी tips लेकर आई हूँ, आपने सोचा भी नहीं होगा, यूजफुल होंगी, हेल्पफुल होंगी। जितने भी tips लेके आई हूँ फ्रेंड, बहुत ज़्यादा काम आने वाली हैं। तो चलिए गाइस, देर न करते हुए हम देख लेते हैं आज हम कौन कौन सी tips लेके आए हैं। सबसे पहले आप सभी का स्वागत है Babita Neeraj Vlog में। कहिए कैसे हैं आप सभी लोग, और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइस, सबसे पहली tips है मेरी नेल पॉलिश को लेके। और जब भी हम नेल पॉलिश लगाते हैं और हमारा भी मन करता है कि हमारे नेल सुंदर दिखें और कोई अच्छी अच्छी सी डिज़ाइन बने, तो आपको पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप घर पे ही अपने नेल्स को इतने अच्छे से सजा सकती हैं, इतने सुंदर लगेंगे जैसे कि आप पार्लर में ही मतलब करवा के आई हैं। और मैं कभी पार्लर नहीं जाती हूँ, अपने नेल्स आर्ट जो भी मतलब अपने घर ही करती हूँ। ये जो देख रहे हो ना, लॉलीपॉप का जो पाइप होता है ना, ये वो है। और ये पाइप इतने काम की है ना, बहुत ही ज़्यादा काम आएगी फ्रेंड। हाँ, जब भी मेरे बच्चे लेके आते थे मैं इनको फेंकती नहीं हूँ और बहुत ज़्यादा यूज में लेती हूँ। जैसे कि मैंने बोला, कोई भी चीज़ मैं वेस्ट नहीं करती हूँ, हर एक छोटी सी बड़ी चीज़ का मैं यहाँ पर ध्यान रखती हूँ। और देखिए, मैंने मेहंदी भी खुद से ही लगाई हुई है। तो दे, ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने क्या किया है, रेड कलर की नेल पॉलिश लगा ली है और हल्का सा इसको मैं सुखा लूँगी। तो ये देखिए, आपको कुछ इस तरीके से अपनी नेल पॉलिश को लगा लेना है। तो इस तरीके से लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो हमने पाइप ली थी ना, उससे आपको इस तरीके से बिंदी बिंदी रखना है। ऐसा कहने से आप देखेंगी कि आपकी नेल पॉलिश इतनी ज़्यादा सुंदर लगेगी, इतनी ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो जैसे कि यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, हाँ, मेरा क्या है ना गैस, जो ट्राईपोड मेरा छोटा वाला वो टूट गया है, बड़े से काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा दिखा नहीं पा रही हूँ। तो आप माइंड मत कीजिएगा, मैं आने वाले टाइम पे और भी सुंदर सुंदर डिज़ाइनें लेके आऊँगी आप सभी के लिए। तो ये देखिए गैस, मैंने यहाँ पर लगा लिया है और बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आ, दो कलर की आपको यहाँ पर नेल पॉलिश चाहिए वाइट, और आप कोई सा भी कलर ले सकते हो, ऐसा नहीं वाइट जैसे अपनी साड़ी के साथ कौन सा मैच कर रहा है उस तरीके से भी लगा सकती हैं आप। तो मेरे को वाइट लगाना था, तो ये देखिए आप मैं वाइट कलर का लगा लूँ और कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। ऐसे लग रहा है जैसे कि हम इसे पार्लर में नेल आर्ट करा के आए हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, मैंने अपने घर पर खुद किया हुआ है। तो ऐसे ही tips देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी आ गई हूँ गाइस मैं अगली tips की तरफ। अगली tips है मेरी लहसुन को लेके। जब भी हम मार्केट से लहसुन लेके आए तो मार्केट से लेके आते हैं तो कई बार क्या होता है ना फ्रेंड, हम ऐसे ही रख देते हैं और उसमें क्या होता है ना, वो काला पड़ जाता है, ख़राब हो जाता है। तो अब आपको इस चीज़ से बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज यहाँ पर मैं एक ऐसी tips बताने वाली हूँ फ्रेंड, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगी। ये देखिए, यहाँ पे मैं ढाई सौ ग्राम लहसुन लेके आई हूँ। बट कई बार क्या होता है, हमारे घर में ज़्यादा आ जाता है, फिर सोचते हैं इसको कैसे रखें। और ये सच में ना फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा काम की tips है जो मैं बताने जा रही हूँ। और एक tips में मैं आपको दो तीन tips बताऊँगी फ्रेंड। जैसे कि मैं बता रही हूँ कि दो तीन tips बताने वाली हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक बोतल ले ली है, जो हमारे घर नॉर्मल पानी की जो बोतल होती है वो ले लेनी है। और ये बोतल हर घर में आसानी से मिल जाती है। तो अगर हम इसको ऊपर से बढ़ाएंगे नहीं जाएगा ये लहसुन, अगर हम इसको कलियाँ निकाल लेंगे तो बहुत अच्छे से ये अंदर चला जाएगा। बट हमको ये लंबे टाइम तक चलाना है तो वो उसको कैसे करें। अगर आपको हाँ थोड़ा कम लंबे टाइम तक चलाना है तो आपको क्या करना है, ऐसे ही मतलब इसकी कलियाँ निकाल निकाल के भर दीजिए, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, बोतल का जो रैपर था ऊपर वो लगा हुआ था वो मैंने हटा दिया है। यहाँ पे ये देखिए उस इस तरीके का कोई चाकू ले लेना है आपको, प्लेन चाकू से ये नहीं कटेगी बोतल, तो ऐसा खुदरा सा जो चाकू होता है जो हमारे लाइटर के साथ आता है वो वाला ले लेना। उससे ना एक सेकंड में ये बोतल कट जाती है, जैसे कि आप देख सकती हैं कितने अच्छे से ये बोतल कट गई है। इसको क्या करना है, थोड़ा सा आपको ऊपर से कट करना है। तो ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब ये देखिए गाइस यहाँ पर पानी की है तो हमको ऐसे इसमें कुछ भी नहीं रखना, नहीं तो हमारी चीज़ ख़राब हो जाएगी। सबसे पहले आपको अच्छे से इस बोतल को अच्छे से पूछ लेना है। ये देखिए मैं किस तरीके से इस बोतल को पूछ रही हूँ। इस, इस बोतल का फ्रेंड मैं इतना ज़्यादा यूज लेती हूँ ना कट करने के बाद, मैं आने वाले टाइम पे आपके लिए बहुत सारी tips लेके आने वाली हूँ इससे रिलेटिव। तो ये देखिए गाइस यहाँ पे मैं लहसुन वाली tips आपको बाद में बताऊँगी। सबसे पहले जैसे कि रोटी बच जाती हैं हमारे घर में, नॉर्मली हर किसी घर में बच जाती हैं, जैसे कि मेरे घर में ये रोटियाँ बची हुई हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे कई बार हम गाय के पास नहीं ले जा पाते हैं और सोचते हैं आज ले जाएंगे कल ले जाएंगे, तो वो क्या होता है फफूंदा लग जाता है और ख़राब हो जाती हैं, तो वो गाय के भी मतलब की नहीं होती हैं। तो आपको क्या करना है, ये बोतल में ना काफ़ी दो तीन दिन की रोटी बच जाएंगी तब भी आ जाएंगी, क्योंकि एक दो रोटी बचती है इतनी तो नहीं बचती हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इनको स्टोर करके और बोतल में रख दीजिए। ये देखिए मैंने अभी यहाँ में पाँच छः रोटी बढ़ाई हूँ, फिर भी अभी बोतल खाली की खाली है। तो आपको इस तरीके से ये ऊपर से लगा देनी है, बहुत अच्छे से ईजी से ये लग जाती है। तो ऐसा करने से आप देखेंगे आपकी रोटी बिल्कुल भी फफूंदेंगे नहीं, ख़राब नहीं होंगी और लंबे टाइम तक ये चल जाएंगी। जब आपका मन करे तब आप गाय को दे सकती हैं। तो है ना गैस यूजफुल tips. तो कितने अच्छे से ये रोटी आ गई हैं और लग भी नहीं रहा कि इसमें हमने ये रोटी कैसे बढ़ाई है, और ये पता भी नहीं चलेगा आपको, और बहुत लंबे टाइम तक ये चल जाती हैं फ्रेंड। तो जैसे कि मैं tips फॉलो करती हूँ वही आपके साथ शेयर करती हूँ। तो अगली tips है फ्रेंड हमको लहसुन को लेके, जैसे कि हमें लंबे टाइम तक इसको चलाना है, हाँ, तो आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे ये लहसुन जो है ना इसको बोतल में भर देना है। बोतल में भर के इसको लगा रखे, मतलब जो हमने ऊपर से कट किया वो ऐसे इजी से फंस जाता है। फंसाने के बाद आपको क्या करना है, या तो आप फ्रिज में रख सकती हैं या अपने kitchen में रख सकती हैं या इसे आप कहीं भी रख सकती हैं गाइस, छोटी सी जगह में ये आ जाएगी। तो इस बोतल को आप कहीं भी रख दीजिए और आपका जो लहसुन है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, लंबे टाइम तक ये चलेगा फ्रेंड। तो है ना गैस यूजफुल tips, ये वाली tips मेरी आप फॉलो कर सकती हैं। तो इस तरीके से मैं बोतल में लहसुन भर के रख लेती हूँ। और एक चीज़ और बता दूँ यहाँ पे जो मैं फॉलो करती हूँ हर, वो तो मेरा हमेशा का ही रहता है, आप अगर बोतल में कोई भी दाल भर के रखते हो, पेप्सी वाली बोतल हो गई या ये पानी वाली हो गई, तो गैस मैं गारंटी से कह सकती हूँ कभी भी आपकी दाल ख़राब नहीं होगी। जैसे कि मैं कई बार इनमें दाल भर के भी रख देती हूँ, जैसे ज़्यादा दाल होती है ना, जो दो किलो वाली बोतल आती है, तो मैं उसमें दालें भर के रखती हूँ। किसी दिन मैं आपको दिखाऊँगी और उसके लिए भी tips बताऊँगी। तो आप उस तरीके से रखेंगी ना तो यकीन मानिए बिल्कुल भी दाल ख़राब नहीं होने वाली है। तो इस बोतल में आप तीन चार चीज़ें रख सकती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे अभी है जैसे कि चावल का पैकेट आया हुआ है और दाल का भी है, तो मैंने कट कर लिया है। और कई बार क्या होता है, हम डब्बे में नहीं रख पाते हैं और कई बार डब्बे भी खाली नहीं होते हैं फ्रेंड। तो आपको क्या करना, गैस चलाना, गैस से और थोड़ी देर में ये अच्छे से चिपक जाएगी, बिल्कुल भी आपकी ये जो सील है ना यहाँ से बंद हो जाएगी पन्नी की, बिल्कुल भी दाल नहीं निकलेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, मैं दिखा रही हूँ कितने अच्छे से ये चिपक गई है। तो ये वाली tips आप मेरी फॉलो कर सकती हैं और उम्मीद करूँगी कि मेरी आज की tips आपको पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही tips देखने के लिए। और जैसे कि गाइस मैं हर रोज़ tips लेके आती रहती हूँ नई नई आप सभी के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने अब दाल वाली भी चिपका दी है और आप हाथ से ना करें, मेरे को तो आदत पड़ी हुई है क्योंकि मैं करती रहती हूँ फ्रेंड। तो आप हाथ से ना करके चिमटा ले सकते हैं, कोई कपड़ा ले सकते हैं, तो सिल्वर पेपर ले सकते हैं, बट आप हाथ से मत कीजिएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। ये देखिए फ्रेंड, मैंने बिल्कुल अच्छे से चिपका दिया, बिल्कुल भी दाल नहीं गिर रही है। तो कैसी लगी tips कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। तो आज के लिए इतना ही और फिर मिलूँगी अच्छी सी वीडियो के साथ। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और जैसे कि नोटिफिकेशन मिल जाए आपको। तो bye bye, take care, thank you for watching.